Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पे कंप्लीट न्यूज़पेपर को एनालिसिस करते हैं। हर एक पर्टिकुलर न्यूज़ को UPSC प्रीलिम्स में और मेंस में कैसे पूछी जाएगी ये भी डिस्कस करते हैं। Monday to Friday answer writing की जाती है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर और एडिटोरियल बेसिस पे। नाउ सबसे पहला सेक्शन रहता है एनालिसिस का, पूरे न्यूज़पेपर का जो हेडलाइन है उसको देखना एक मिनट में। पेगासस के बारे में आया है, सुप्रीम कोर्ट ने पास किया है इंटरिम ऑर्डर, इसको पूरा डिस्कस करेंगे। यूएस के इन्वॉय आए भारत में और ग्रीन एनर्जी पे बात की गई और बोला गया कि हम फंड भी देंगे भारत को और टेक्निक भी देंगे, यानी कि टेक्नोलॉजी शेयर करेंगे, राइट। कस्टोडियल डेथ पे एक न्यूज़ आई है। बायो डिकम्पोजर को आज पूरा डिस्कस करेंगे जो दिल्ली में इम्पोज हुई है, तो अभी सेंटर से बोला गया है कि सभी राज्यों में इम्पोज करनी चाहिए। रेन वाटर हार्वेस्टिंग के लिए दिल्ली सरकार दे रही है पचास हज़ार रुपये, बट बात यह आती है कि क्या पूरे विश्व भर में और इंडिया के बेसिस पर कोई कानून है रेन वाटर हार्वेस्टिंग के लिए, उसको डिस्कस करेंगे UPSC प्रीलिम्स में। फिर एडिटोरियल है, इनको डिस्कस करेंगे, कौन कौन से एडिटोरियल इंपॉर्टेंट है वो सब डिस्कस करेंगे। बहुत सारी सरकार ने अभी एनजीओ में जो फंडिंग है उसको रोक दिया गया है, क्यों, इसको डिस्कस करेंगे। होम मिनिस्ट्री के अंदर आती है, वर्ल्ड बैंक का एक रिपोर्ट आई है जो आप अपने मेंस में यूज़ कर सकते हैं कि क्लाइमेट चेंज से 200 मिलियन लोगों को माइग्रेट करना पड़ा, कौन से रीजन में ज़्यादा करना पड़ा ये भी डिस्कस करेंगे। बट विदाउट मूविंग फर्दर आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। ऐसा क्यों, देखिए सर्च बॉक्स में pr publication आपको सर्च करना है और इस ग्रुप से ज्वाइन हो जाना है। अब जैसा मैं हमेशा बोलता हूँ UPSC की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ट्राई ये करें कि मेंस का इंटीग्रेटेड अप्रोच रखनी है, ऐसा नहीं कि प्रीलिम्स अलग करो। मेजर जो आपका फाइनलिस्ट मेरिट बनाएगा वो आपको मेंस प्लस इंटरव्यू ही बनाएगा। तो जीएस मेंस प्लस ऑप्शनल की तैयारी आप करते रहें, वही मेजर फोकस है, क्योंकि प्रीलिम्स तो क्वालिफाइंग नेचर का है। एट द एंड जो मैटर करेगा वो आपके मेंस करेंगे। अब हम आपको फ्री में कैसे मदद करते हैं, आपको pr publication चैनल मिल रहा होगा डेली के बेसिस पे एक UPSC मेंस क्वेश्चन आपको दे दिया जाता है, हिस्ट्री बेस्ड क्वेश्चन हो या एडिटोरियल बेस्ड क्वेश्चन, डेली के बेसिस पर आपको जो आंसर राइटिंग है, मॉडल आंसर है, हैंड रिटन में कैसे लिखना है वो भी शेयर करते हैं। अगर आप चाहते हैं आप भी pr publication के साथ अपनी तैयारी करें तो आप हमारे पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। अफोर्डेबल प्लान है, सिर्फ फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का पूरे एक साल तक। Date wise current notes, daily answer writing, six to twelfth notes, phone guidance आपको मिल जाएगा। बाकी तीनों प्लान एक साथ लेना चाहते हैं तो नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ आप अवेल कर सकते हैं। yearly plan भी, टेस्ट सीरीज भी, UPSC CSAT का वीडियो कोर्स भी। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay, फ़ोन पे करना है। जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे। नाउ सबसे पहले न्यूज़ है, Supreme Court to pass interim orders in Pegasus case. Supreme Court ने मंडे को डिसाइड ये किया, यानी कि कल डिसाइड किया कि हम एक इंटरिम ऑर्डर पास करेंगे जब सरकार ने रिफ्यूज़ किया कि हम जो हैं, जो उन पर एलिगेशन लगे हैं उस पर कोई रिस्पॉन्स नहीं देंगे। ओके, तो ऐसा बोला गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि हम एक इंटरिम ऑर्डर पास करेंगे जल्दी। ओके, Now chief justice of India ने आगे क्या बोला? उन्होंने बोला said that government a fair opportunity to file a detailed affidavit in order to get a clear idea of its stand in Pegasus cases. Chief justice of India ने डायरेक्टली बोला कि सरकार को भी एक मौका देना चाहिए ताकि वो एक अपना डिटेल्ड एफिडेविट फाइल करे, ताकि वो बताए कि उसके पीछे क्या रीज़न था या क्या भी उनका उसके पीछे कारण रहा होगा। पर उसमें जो सरकार की तरफ से जो वकील होते हैं उन्होंने बोला, he urged the court to allow the government to form a committee. उन्होंने बोला कि अगर हम ये पब्लिक में करें, पब्लिक में ये पास करें तो कहीं ना कहीं नेशनल सिक्योरिटी के लिए वायलेट करेगा, ये हमारा इंटरनल सिक्योरिटी को वायलेट कर सकता है, बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो रिवील हो सकती हैं। तो सॉलिसिटर जनरल मिस्टर तुषार मेहता जी ने ये बोला कि हमें एक कमेटी बनानी चाहिए, ठीक है, जिसमें सभी जो एक्सपर्ट होंगे, सभी डोमेन के एक्सपर्ट आपको देखने को मिलेंगे, जैसे जिसमें citizen, journalist, activist, minister, parliamentary, इन सब के अगेंस्ट जो पेगासस केसेस बोला गया था कि सरकार ने इनके फ़ोन को हैक किया है, तो कहीं ना कहीं एक एक्सपर्ट कमेटी बनानी चाहिए, वही डिसाइड करेगी कि बेटर क्या रिजल्ट लेना चाहिए, ऐसा सरकार के वकील यानी कि सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता जी ने बोला। अब government refuse to file detailed affidavit on spying charges, सरकार तो मना ही कर रही है कि हमने तो कोई स्पाई नहीं किया, बट मेजर जितना भी अभी की न्यूज़ थी वो मैं आपको बता चुका हूँ। बट क्वेश्चन क्या इससे आएगा आज की न्यूज़ से? नहीं, क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा वो मैं आपको बताता हूँ। तो पहली न्यूज़ से क्वेश्चन एक तो आएगा पेगासस के बारे में। पेगासस है क्या? सबसे पहले ये जान लीजिए, ये एक सॉफ्टवेयर है, मैलिशियस सॉफ्टवेयर है, जिसको हम स्पाईवेयर कहेंगे। जनरली ये क्या करता है, डिवाइस को एक्सेस कर सकता है ईजिली बिना आपकी नॉलेज के और सभी पर्सनल इंफॉर्मेशन निकाल सकता है। अब ये पेगासस बनाया किसने? ये बनाया है इजराइल देश के एक कंपनी ने, एनएसओ ग्रुप ने 2010 में। पेगासस को जीरो क्लिक अटैक भी कहते हैं क्योंकि ये आपके फ़ोन को हैक कर सकता है बिना आपके क्लिक किए हुए, आपके माइक्रोफोन को, आपके कैमरा को ऑपरेट कर सकता है। 2019 में व्हाट्सएप ने एक स्टेटमेंट रिलीज किया कि पेगासस से आपके फ़ोन को हैक किया जा सकता है सिर्फ एक व्हाट्सएप मिस्ड कॉल देके। सोचो, सिर्फ एक मिस्ड कॉल, मतलब आपको कोई क्लिक नहीं करना पड़ेगा कि कोई लिंक में क्लिक करना। तो सरकार ने कोई इनिशिएटिव लिए? यस, साइबर सुरक्षित Bharat initiative, N triple C, cyber स्वच्छता केंद्र, आई फोर सी। अब बच्चों का मेजर क्वेश्चन आता है कि क्या ये सर जब UPSC मेंस में लिखना होता है ये पूरा लिखेंगे क्या हम? नहीं, सिर्फ इन स्कीम्स के बारे में लिखिए कि सरकार ने क्या क्या किया है। कानून भी है, IT act, personal data protection bill, और उसके साथ साथ वर्ल्ड लेवल पे भी है। बुदापेस्ट कन्वेंशन, ये साइबर क्राइम पे है, भारत इसका सिग्नेटरी नहीं है। ये तो बात है प्रीलिम्स की कि प्रीलिम्स में पेगासस से क्या-क्या आ सकता है, बट अब बात आती है मेंस की।
Editorial बेस्ड पे क्वेश्चन है कि what are spywares, discuss the problem created by Pegasus spyware. बहुत पॉसिबल चांसेस है 2021 के मेंस में ये पूछा जाए और क्या-क्या सॉल्यूशन हो सकते हैं इसको टैकल करने के लिए, भारत सरकार ने क्या किए हैं ये भी मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है। सॉल्यूशन में एक और चीज़ ऐड कर सकते हो कि आपको क्या करना चाहिए, एक कमेटी भी बनानी चाहिए जो पूरी तरह ट्रांसपेरेंट क्या करेगी, प्रोब करेगी। नाउ नेक्स्ट न्यूज़ है इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई dips marginally to 5.3% in August. India का जो रिटेल इन्फ्लेशन है वो कम हो रहा है 5.3%, अगस्त में 5.6% से 5.3% आ गया है, मतलब जुलाई में था 5.6%, अब इन्फ्लेशन कम हुआ है thanks to food price inflation falling to 3.11%, nearly 4% जुलाई में था, अब 3.1। हालांकि ये बेसिक जो रैंडम फैक्ट एंड फिगर हैं वो आपको याद नहीं करने, बस सिर्फ कंक्लूजन में ये जान लीजिए कि इन्फ्लेशन कहीं ना कहीं कम हुआ है। पर बात ये क्वेश्चन ये आता है कि भारत में जो इन्फ्लेशन है वो मेज़र किससे करते हैं, यही तो मेजर क्वेश्चन है। मैंने कहा इन्फ्लेशन 4 से 3 हुआ तो ये मेज़र कौन कर रहा है या कैसे मेज़र होता है, तो ये होता है सीपीआई बेसिस पे, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। देखिए दो तरीके के हैं, वो मैं आपको नोट्स में समझाता हूँ। Now inflation in India, GS paper 3, monetary policy, measurement of inflation in India. देखिए भारत में दो तरीके से इन्फ्लेशन जो है माप सकते हैं, डब्ल्यूपीआई और सीपीआई। डब्ल्यूपीआई क्या है, wholesale price index. It is mostly widely used inflation indicator in India. ये पब्लिश किया है किसके द्वारा, economic adviser, ministry of commerce और इंडस्ट्री के द्वारा, राइट। बेस ईयर डब्ल्यूपीआई का होता है 2004-2005 को कर दिया गया था, पहला बेस ईयर 2004-2005 था, अब है 2011-2012, ठीक है। बेस ईयर, बेस ईयर का मतलब क्या होता है, सपोज मैं कहूँगा 2011 और 2012 में किसी एक सेब की कीमत 100 रुपये होगी सपोज, और अभी चल रहा है 2021, अब स-, उसी सिमिलर सेब की केस 150 रुपये है, तो मैं कहूँगा महंगाई कितने रुपये ज़्यादा हुई है, महंगाई कितनी हुई है, 50 रुपये, ठीक है, डब्ल्यूपीआई। पर डब्ल्यूपीआई में होलसेल का निकालते हैं, यानी कि आप अगर किसी दुकान पर जाओगे ऐसा थोड़ा ना लोगे ना बल्क में कोई चीज़ें, रिटेल पे ही तो लोगे। और दूसरा होलसेल की ये भी कमी है कि वो सर्विस सेक्टर को गिनता ही नहीं है, ठीक है। अब बात आती है सीपीआई। हालांकि दोनों तरीके से महंगाई को मेजर किया जा सकता है, ये चीज़ याद रखना, बट अभी कौन सा यूज़ कर रहे हैं वो भी मैं अभी एक्सप्लेन करूंगा। सीपीआई रिटेल बायर के लिए ये सीपीआई मापा जाता है, ये गुड्स एंड सर्विसेज दोनों को करता है। चार टाइप की सीपीआई कैलकुलेट करने पड़ते हैं, इंडस्ट्रियल वर्कर के लिए, एग्रीकल्चर लेबरर के लिए, रूरल लेबर के लिए, रूरल अर्बन कॉम्बाइंड के लिए। जो पहले तीन है ना, ये आई डब्ल्यू ए एल और आर एल, ये एल बी करती है, यानी कि लेबर ब्यूरो करती है, ministry of labour and employment करती है। जो चौथा है रूरल और रूरल और अर्बन का कॉम्बाइंड, वो निकालती है हमारी सी एस ओ। अब बेस ईयर जो सी पी आई का है वो कितना है, 2012 है, ठीक है। बेस ईयर सीपीआई का कितना है, 2012 है। अब बेस ईयर बता चुका हूं मैं। अब कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन भी देख लेते हैं। देखिए सीपीआई में क्या किया गया है, अलग अलग चीज़ को देखिए, तीन चीज़ें हैं हमारे पास, फूड, फ्यूल और मैन्युफैक्चरिंग। तो अलग अलग चीज़ों को वेटेज दिया जाता है। तो सीपीआई में खाने का जो वेटेज है, फूड का जो वेटेज है वो 46% है और वही परसेंट डब्ल्यूपीआई में जो फूड का वेटेज है वो 24% है, राइट। रिसेंट अपडेट क्या है, सीपीआई का जो इंडस्ट्रियल वर्कर का बेस ईयर है वो 2016 कर दिया गया है। ओके, तो ये पूरा डब्ल्यूपीआई और सीपीआई, सीपीआई और डब्ल्यूपीआई के थोड़ा सा और चीज़ें और ज़्यादा डिफरेंस देख लेते हैं। WPI track inflation at the producer level, जहाँ पर एक्चुअल में बनता ही है। डब्ल्यूपीआई का ये होता है जहाँ पर प्रोड्यूसर लेवल पर जो एक्चुअल हमें एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन नहीं दे पाएगा फिर महंगाई कितनी है। सीपीआई कैप्चर करता है एट कंज्यूमर लेवल, मतलब हम हमको कितना ज़्यादा फील हुआ, वो हमको कितने का पड़ा, तो सीपीआई कंज्यूमर लेवल पे मापता है और डब्ल्यूपीआई प्रोड्यूसर लेवल पे मापता है। Both basket measure inflationary trends, अलग अलग फूड, फ्यूल और मैन्युफैक्चरिंग आइटम्स में देखता है। डब्ल्यूपीआई कैप्चर नहीं करता है सर्विसेज को, बट सीपीआई करता है। तो 2014 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बोला कि हम सीपीआई को यूज़ करेंगे as the key measure of inflation, यानी कि महंगाई महंगाई मापने के लिए सीपीआई का यूज़ करेंगे। नाउ नेक्स्ट अच्छी खबर है, India US to tie up upon green energy. US climate envoy Delhi में पहुंचे और उन्हें बोला फंड और टेक्नोलॉजी हम दोनों देंगे। यूनाइटेड स्टेट कोलैबोरेट करने वाला है भारत के साथ और भारत का जो गोल है 2030 तक चालीस चार सौ पचास गीगावाट की एनर्जी रिन्यूएबल एनर्जी के साथ इंस्टॉल करना, वो उस पर मदद करेगा यूएस। करंटली इंडिया ने इंस्टॉल किए हैं power capacity projected to be 476 gigawatt, दो दो सौ इक्कीस और दो दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस तक प्रोजेक्ट किया है और इसको 817 गीगावाट तक प्रोजेक्ट करने की बात की गई है। ठीक है, प्रोजेक्ट किया किया गया है चार सौ छिहत्तर गीगावाट का 2022 तक और उसको 817 गीगावाट तक हम इसको बढ़ाएंगे। ठीक है, आगे पूरे इसी पे बात हुई, आगे और कौन-कौन से स्टेप लिए गए। अब क्लाइमेट चेंज की या ग्रीन एनर्जी की कभी भी बात आएगी तो इंडिया और यूएस का कोलैबोरेशन आप लिख सकते हो। नाउ नेक्स्ट बात आती है high court seeks status report on protection of witness in Tihar custodial death case. बात है अंकित गुज्जर, एक गैंगस्टर है, तिहाड़ जेल में उसकी डेथ हो गई, मतलब कस्टडी में रहते हुए डेथ हो गई। तो Delhi court on Monday called for status report दो आप from the prison authority on steps taken to ensure safety and security of witness in the alleged murder of gangster Ankit Gujjar. Murder कर दिया गया। Justice Mukta Gupta, who last week transferred the investigation in case of CBI, directed that all witness to be kept in a cell monitored by CCTV. जितने भी विटनेस हैं, जिन लोगों ने मर्डर करते हुए देखा, उसको क्या करो, सेल में सीसीटीवी के मॉनिटर करो, उनसे पूछो।
बट मेजर क्वेश्चन UPSC में ये पूछा जाता है कि हाल में यार कस्टोडियल डेथ बहुत हो रही हैं, चाहे इनमेट्स ने किए हो, और देखो जिसको पता है, अगर कोई सब इंस्पेक्टर भी है उनको पता होगा कि अगर कस्टडी में डेथ हो जाती है तो उस पर्टिकुलर जो जितनी भी जेल अथॉरिटी होती है ना उनको सस्पेंड कर दिया जाता है। सोचो इतना बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होता है, उसके बावजूद भी जेल में डेथ हो रही है, किसी का मर्डर हो रहा है, कोई सुसाइड कर रहा है, ठीक है। बट क्वेश्चन ये आता है कि कस्टोडियल डेथ पे क्वेश्चन कैसा आएगा UPSC मेंस में। तो क्वेश्चन कैसा आएगा, कस्टोडियल वायलेंस और टॉर्चर इन प्रिजन। न्यूज़ में क्यों रहा था हाल ही में तमिलनाडु में जो फादर सन डुओ है उनके उनको हत्या कर दी गई। मतलब हुआ क्या था, मैं बहुत सिंपल सा बारे में बताता हूँ। कोविड नाइन्टीन चल रहा था, बहुत सारे जो फल वाले जो अपनी दुकान खोल रहे थे उनसे बोला गया था कि आप क्या करो, दो बजे के बाद दुकान बंद कर दो तमिलनाडु में। उनको थोड़ा सा लेट हो गया, पाँच दस मिनट लेट हो गया, उनको पुलिस ने गिरफ्तार किया और उसके बाद कुछ दो तीन दिन बाद जो प्रिजन में उनको मार दिया गया। अब इस पर एंगर पूरे इंडिया वाले भड़के। तो अब इतना बड़ा केस हुआ कि यार फादर सन को मार दिया जा रहा है कस्टडी में सिर्फ इस रीजन के वजह से। Custodial violence primarily refers to violence in police and judicial custody. जब किसी एक पर्सन को पुलिस के अंदर जुडिशियल कस्टडी के अंदर लिया जाता है, जुडिशियल कस्टडी लेते हैं ना, जज कहते हैं कि चलो पुलिस इसको रखो जेल में दो दिन तक, उस दौरान किसी की हत्या कर दी जाती है, उसके साथ वायलेंस होता है, तो उसे कस्टोडियल वायलेंस कहते हैं। इसमें डेथ, रेप, टॉर्चर सब चीज़ हो सकता है। कुछ डेटा है क्या जिससे आप इस पॉइंट को और ज़्यादा बना सको? यस, एनसीआरबी का डेटा 2001 से 2018 कहता है कि सिर्फ 26 पुलिसमैन को कन्विक्ट करार दिया गया। डेथ कितनी हुई है? 1727 डेथ हुई है, उसमें से 26 पुलिसमैन को ही कन्विक्ट करार दिया गया है। वो भी एक्सेप्ट उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा को छोड़ के सभी राज्यों में तो पुलिस को पकड़ा ही नहीं जाता है। सोचो, डेथ होने के बावजूद भी। क्या कोई कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है हमारे पास इससे बचने के लिए? Yes, article 21 right to life, article 22 clause 1 और सीआरपीसी अमेंडेड 2009 में हुआ। इसके पीछे कारण क्या है कि कस्टोडियल वायलेंस में इतना डेथ क्यों हो रही है लोगों की? सबसे पहले यार एक हमारे पास कड़ा कानून है नहीं जिससे कि पुलिस वाले भी डरे कि यार इनको अच्छी तरह सिक्योर करना है। इंस्टीट्यूशनल चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं, ट्रांसपेरेंसी बहुत कम है। Excessive force, the use of excessive force including torture to target marginalised community को टॉर्चर किया जाता है।
इंटरनेशनल स्टैंडर्ड को फॉलो किया जा नहीं रहा है। भारत ने, अ, ब-, इंडिया ने साइन किया है यूनाइटेड नेशन की कन्वेंशन अगेंस्ट टॉर्चर को, बट रेटिफिकेशन बचा है, ठीक है। फिर भी इंटरनेशनल जो स्टैंडर्ड है फॉलो नहीं किया जा रहा है। नाउ सजेशन क्या दिए जाते हैं? सजेशन बहुत सिंपल है कि भारत को रेटिफाई करना चाहिए यूएन कन्वेंशन अगेंस्ट टॉर्चर। रेटिफाई करेगा तो क्या होगा, इंटरनेशनल जो प्रोविजन है वो मानने पड़ेंगे सरकार को। यानी कि इंटरनेशनल प्रोविजन में ये लिखा गया है कि सभी जेलों में एक सीसीटीवी कैमरा होना चाहिए ताकि कब कहाँ क्या हो रहा है वो सही है, और हर जगह आप क्या करो, दो दो गार्ड इस्टेब्लिश करो, ठीक है। पुलिस रिफॉर्म लाना चाहिए, ट्रेनिंग देनी चाहिए उनको कि किस तरह से डील करें ऐसे केसेस को। प्रिजन एक्सेस अनरिस्ट्रिक्ट करना चाहिए, regular access to independent qualified person, और सीसीटीवी कैमरा होना चाहिए, और सरप्राइज इंस्पेक्शन भी विजिट होना चाहिए अगर ये रोकना है तो। टू सेवेंटी थर्ड रिपोर्ट जो लॉ कमीशन की वो कहती है कि recommend that those accused of committing custodial torture, चाहे वो पुलिसमैन हो, मिलिट्री हो या पैरामिलिट्री पर्सोनल है, उसको क्रिमिनली प्रोसिक्यूट करना चाहिए। Instead of facing mere administrative action, उसको क्रिमिनली प्रोसिक्यूट करना चाहिए, चाहे पुलिसमैन हो, मिलिट्री हो या पैरामिलिट्री पर्सोनल है, ऐसा लॉ कमीशन की टू सेवेंटी थर्ड रिपोर्ट ने बोला। तो इसके बेसिस पर हमारा क्या हो सकता है, कस्टोडियल वायलेंस रोक सकते हैं। पर क्या इससे प्रीलिम्स का क्वेश्चन आएगा? नहीं। तीस अगस्त को ऑलरेडी हम ये क्वेश्चन कर चुके हैं। ये है what is custodial violence, elaborate on its status in India, what are the challenges before India in curbing it, discuss इसको करना है। नाउ नेक्स्ट न्यूज आती है, centre should direct state to use bio decomposer CM. मैं कहूँगा यार दिल्ली के जैसे सीएम सभी राज्यों को मिले, उत्तराखंड में तो सीएम के नाम पे कुछ है ही नहीं, ठीक है। ये देखो हर एक स्टेट का डेवलपमेंट तभी हो सकता है जब वहाँ के जो हमने रिप्रेजेंटेटिव चुने हैं वो अच्छे हों। तो अब आम आदमी पार्टी की भी सरकार आ रही है उत्तराखंड में, बहुत सारे लोग इस बार उठेंगे, तो मैं कहूँगा यार आम आदमी पार्टी को वोट करें सब, ठीक है। Centre should direct state to use bio decomposer CM, क्योंकि पर्टिकुलर शिक्षा और स्वास्थ्य के मामले पर और जो बेसिक फैसिलिटीज़ हैं, क्योंकि आधे से ज़्यादा आप सबको पता है, मैं ये कोई ऐसा फैक्ट नहीं बोल रहा हूँ, अगर आप देखोगे जो आधे से ज़्यादा जो पावरफुल पार्टी है वो बीजेपी है, और आधे से ज़्यादा वहाँ के पॉलिटिकल पार्टी के जो लीडर्स हैं उन पर क्रिमिनल चार्जेस हैं, ये भी एक फैक्ट है। क्रिमिनलाइजेशन इन पॉलिटिक्स भी हम कर चुके हैं, इसलिए ये मैं आपको स्टेटमेंट दे रहा हूँ कि आप किस पार्टी को सपोर्ट कर सकते हैं। आप उस बंदे को मत देखो, आप उसकी आइडियोलॉजी देखो उस आम आदमी पार्टी की कि क्या है, जो बेसिक फैसिलिटीज़ हैं, शिक्षा है, स्वास्थ्य है, फिर देखो यहाँ के स्कूल भी कैसे बनते हैं। बट मेजर क्वेश्चन यहाँ पर ये आता है कि यार अरविंद केजरीवाल एक बहुत ज़्यादा विजनरी आदमी है, वो चाहते हैं कि मास का वेलफेयर हो, तो उन्होंने बायो डिकम्पोजर टेक्निक को स्टार्ट किया। उन्होंने बोला Biodecomposer technique utilized by Delhi government last winter had turned out to be highly effective in dealing agriculture stubble burning. अब देखो, मैं सबसे पहले थोड़ा सा ये कॉन्टेक्स्ट बता देता हूँ ताकि जो नए बच्चे हैं उनको समझ में आ जाए, नहीं तो वो कहेंगे यार सर बायोडिकम्पोजर क्या बता रहे हो, उसको तो बताओ इनिशियल से। मैं कहूँगा स्टबल बर्निंग। स्टबल बर्निंग एक सबसे बड़ा कंसर्न है अभी पूरे भारत का, जहाँ पर पंजाब और हरियाणा में बहुत ज़्यादा जो किसान हैं वो स्टबल को जला देते हैं और उसके चलते हुए एनसीआर रीजन पूरे भारत के नॉर्थ ईस्ट और नॉर्थ वाले रीजन में पॉल्यूशन होता है, एयर पॉल्यूशन होता है, ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ जाती हैं, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है। स्टबल होते क्या हैं? जब पैडी फील्ड्स को काटा जाता है तो आपको बाद में क्या मिलते हैं, जब लास्ट में पूरे तो कटते हैं नहीं, तो ये डंठल बच जाते हैं, ये वाले छोटे छोटे, और इससे भी छोटे डंठल बच जाते हैं, उन्हीं को स्टबल कहते हैं। अब जब काटा जाता है पैडी फील्ड्स को, स्टबल बच जाते हैं। अब क्या होता है, किसानों के पास सिर्फ 20 से 25 दिन का समय होता है नई जो क्रॉप्स को उगाने का। अब किसान क्या करेगा, उसके पास यार इतना पैसा है नहीं कि इन डंठलों को हैप्पी सीडर मशीन से निकाले, क्योंकि बहुत ज़्यादा महंगी है। तो वो क्या करते हैं, उनको सबसे अच्छा सरल तरीका लग, लगता है कि आधे घंटे में पूरा काम तमाम कर देना, मतलब पूरे खेत में ही आग लगा देते हैं। तो ऐसा कर करके कर करके वो पूरे ही खेत में आग लगा देते हैं। तो फिर उससे जो पॉल्यूशन क्रिएट होता है उसी को कहते हैं pollution due to the stubble burning. अब इसके चलते हुए इनको पिघलाने के लिए, मतलब इसमें आग ना लगा जाए करके सीएम केजरीवाल ने एक एक्सपेरिमेंट किया, बायोडिकम्पोजर का विंटर में यूज़ किया दिल्ली में। अब जब किसानों से पूछा गया कि क्या है, किसान बहुत खुश हैं ऐसा बोला गया। And the neighbouring state should also implement the technique with winter around the corner and city air quality expected to destroy during the month of October और नवंबर में डेट्रॉय होती है, तो आप क्या कीजिए, डिकम्पोजर का यूज़ कीजिए। टिल नाउ अभी तक जितनी भी सरकारें हैं वो एक दूसरे को ब्लेम करती आ रही थी। सेंटर कह रही है कि राज्य कुछ नहीं कर रहा, राज्य कह रहा है कि सेंटर हमें पैसा नहीं दे रहा तब नहीं कर रहे हैं। बट कोई भी ब्लेम करने से किसी का सॉल्यूशन नहीं निकलेगा। तो एट द एंड जैसा मैंने बोला है ना, स्टबल और पराली से कहते हैं, पराली बोलो या स्टबल बोलो। तो post harvestation farmer barely has twenty to twenty five so the next crop wheat. तो इस कारण वो किसान जो है इससे आग जला देते हैं इसको। तो बाकी अरविंद केजरीवाल जी ने ये भी बोला कि हमने पिछले साल गवर्नमेंट ने स्प्रे किया उन्नीस सौ पैंतीस एकड़ की ज़मीन में, उनचालीस विलेजेस को फ़ायदा हुआ। एक सर्वे भी किया गया वेबकॉस्ट ने, और वेबकॉस्ट का सर्वे ये कहता है कि नब्बे प्रतिशत जो किसान हैं उन्होंने बोला कि पंद्रह से बीस दिन में जो स्टबल है वो डिकम्पोज हो गया। पहले तो चालीस पचास दिन लग रहे थे, अब सिर्फ पंद्रह से बीस दिन में डिकम्पोज हो जा रहा है। और जो organic carbon, nitrogen, bacterial, fungal content है उससे सॉइल की फर्टिलिटी भी बढ़ रही है। तो सोचो कितना बढ़िया है। और आरटीआई का रिस्पॉन्स ये कहता है कि जो डिकम्पोजर का सॉल्यूशन है वो सिर्फ पिछहत्तर हज़ार का पड़ रहा है। अगर वहीं अगर हम स्प्रे करेंगे तो वो पड़ेगा कुछ 22 लाख का। Only 310 farmer repeat so called benefit of initiative on which crores were spend on publicity. ठीक है, मिस्टर खुराना एलीज्ड। अब यहाँ पर उन्होंने ये भी बोला कि यार पब्लिसिटी में भी वो हुआ है, बट मेजर यहाँ पर ये है कि बहुत ज़्यादा सस्ता ये बन रहा है, राइट। अब इसके बेसिस पर पूरे नोट्स में बता देता हूँ आपको। अब देखिए अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी तो क्या करती है, जैसे मैंने बोला बीजेपी फिर कांग्रेस, सरकार कहेगी ना आम आदमी पार्टी, मैं कहूँगा यार आम आदमी पार्टी इनिशिएटिव तो ले रही है, बाद में क्रिटिसाइज़ करने वाले हो जाते हैं कि इतने का पड़ा, पब्लिसिटी में इतने रुपए लगाए, स्प्रे करने में इतना रुपया लग गया, उससे मतलब नहीं है। इसको ज़्यादा फोकस मत करना, आप इसको फोकस करें, इसको फोकस करें, इसको फोकस करें, ठीक है। अलग-अलग पार्टी या कोई लोग क्या कह रहे हैं उससे मतलब नहीं है, क्योंकि कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। बायोडिकम्पोजर टेक्निक कॉन्टेक्स्ट बहुत सिंपल है, सीएम अरविंद केजरीवाल ने, अब जितना जो न्यूज़ आया उसको मैंने आपको नोट्स के फॉर्म में भी दे दिया, तो यही तो होता है ना, न्यूज़पेपर पढ़ो, उसके नोट्स ले लो, बस खत्म। डेली के बेसिस पर आपको हेल्प मिल जाएगी। Chief minister Arvind Kejriwal has said that biodecomposer technique of converting stubble into manure has shown success. Next क्या है, सरकार would now present this alternative in the Supreme Court owing to its effective and cost. और ये बनता कैसे है, सबसे पहले ये चीज़ याद रखें। Pusa decomposer is a mix of 7 fungi that produce enzyme to digest cellulose, lignin and pectin in paddy straw. अब जो स्टबल होता है ना, डंठल, वो बना रहता है सेलुलोज से, लिग्निन से और पैक्टिन से। तो पूसा डिकम्पोजर में 7 से ज़्यादा फंजाई का मिक्सचर होता है और वो ऐसे एंजाइम को प्रोड्यूस करते हैं जो इन सेलुलोज, लिग्निन और पैक्टिन को डिकम्पोज कर दें। कितना साइंटिफिक है सोचो। Fungi thrive at 30 to 32 degree Celsius, which is temperature prevailing when paddy is harvested and wheat is sown. अच्छा सा अपना काम करता है, अ, फंजाई 30 से 32 डिग्री सेल्सियस में, जो कि एक्चुअल में टेम्परेचर हुआ रहता है। कैसे फील्ड में यूज़ करते हैं? A liquid formulation is formed using decomposer capsules and fermented over 8 से 10 दिन तक फैला जाता है। And the spraying the mixture on field with crop stubble to ensure speedy biodecomposition of stubble. Farmer, एक किसान 25 लीटर का लिक्विड मिक्स करता है 4 कैप्सूल के साथ, जैगरी के साथ, गुड़, चिकपी के साथ। The mixture is sufficient to cover 1 hectare of land. सिर्फ इतना ही देखो, 25 लीटर ऑफ लिक्विड मिक्सचर होगा जिसमें 4 कैप्सूल डालेंगे, जैगरी डालेंगे, चिकपी डालेंगे और ये 1 हेक्टेयर की लैंड में, और आप सबको पता है हमारे भारत में 1 हेक्टेयर ज़मीन वाले फार्मर उससे भी कम है, तो उनको और ज़्यादा फायदा होगा। इट टेक्स अराउंड 20 दिन for degradation process to be completed. कितना ज़्यादा देखो साइंटिफिक है। पूसा डिकम्पोजर के फायदे क्या हैं? सॉइल फर्टिलिटी को सबसे पहले बढ़ा देता है भाई साहब, ये एफिशिएंट है, चीपर है, डोएबल है, प्रैक्टिकल टेक्निक इसमें अपनाने वाली है कि स्टबल को कैसे ख़त्म करें, ये है। सॉइल फर्टिलिटी बढ़ रही है, किसान खुश हैं, और इससे हो सकता है कि, अ, जो एक्चुअल में जो पॉल्यूशन है वो हमारा कर्व हो जाएगा, ठीक है।
दिल्ली सरकार का एक और नया इनिशिएटिव, पचास हजार रुपये दिए जा रहे हैं रूफटॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग के लिए। दूसरा, सरकार ये भी कहती है कि सरकार देगी पचास हजार रुपये और जो आपका पानी का बिल आता है उसमें दस परसेंट की छूट भी देगी अगर आप ऑथराइज्ड तरीके से रेन वाटर हार्वेस्टिंग करें, ऐसा अथॉरिटी ने कहा। दूसरी बात यहाँ पर भी बोली कि दिल्ली को अडॉप्ट करना चाहिए आर डब्ल्यू एच में, यानी कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग, जो कि कहाँ यूज़ किया जाता है, डूंगरपुर, एक राजस्थान का जिला है डूंगरपुर, वहाँ पर रेन वाटर हार्वेस्टिंग जिसको बोलते हैं inline rain water harvesting system, उसका ही यूज़ करना चाहिए अपने दिल्ली में भी। इससे रेन वाटर इज डायरेक्टेड, इस मॉडल में होता क्या है, rain water is directly directed to a borewell instead of regular rain water harvesting pit. ऐसा नहीं होता कि इसमें जो बारिश का पानी होता है वो एक पिट में डाला जाता है, बल्कि इसमें बोरवेल में ही डाल दिया जाता है। तो ये अभी मेथड डूंगरपुर राजस्थान ज़िले में फॉलो की जाती है, जो कि बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग के लिए कोई कानून है क्या भारत में? तो मेंस के लिए है rain water harvesting laws in India. Ministry of housing and urban affair ने इश्यू किया था मॉडल बिल्डिंग बाय लॉज 2016 में, ताकि राज्य सरकारों और केंद्र शासित प्रदेशों को एक डायरेक्शन दी जाए कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग कैसे करनी है। ऐसा मूव क्यों लिया गया? एम यही था कि यार ग्राउंड वाटर का ओवर एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, इसलिए मॉडल बिल्डिंग बाय लॉज 2016 को इंप्लीमेंट किया गया। इस लॉज के अंदर क्या है, 33 state union territory have adopted the rain water harvesting provision adopt करने पड़ेंगे और सभी बिल्डिंग में यह एप्लीकेबल होगा। कुछ और प्रोविजन भी हैं as per the model building by laws 2016। Provision of rain water harvesting is applicable to all residential plot above 100 square metre में जो फैले हैं सभी में अप्लाई होंगे। वाटर बीइंग, देखो एक और चीज़ प्रीलिम्स के लिए आपको याद रखना, जो वाटर है वो स्टेट सब्जेक्ट है, तो जनरली ये राज्यों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हाँ देखिए दिल्ली ने तो अपना काम कर चुके हैं, अपना राज्य, अब ऐसा नहीं है ना यार, मैं कहूँगा बाई लॉज 2016 है, ठीक है, तो पर सेंटर अडॉप्ट नहीं कर सकते क्योंकि वाटर जो है स्टेट सब्जेक्ट है, तो सभी राज्यों की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, क्योंकि आम आदमी पार्टी ने तो कर लिया है कि आप रेन वाटर हार्वेस्टिंग करो, ठीक है। अब बात करते हैं कुछ एडिटोरियल की। सबसे पहला एडिटोरियल है ट्रेड वॉर लॉन्च हुआ था। देखिए ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन, पूरा यहाँ पर आर्टिकल चाइना और यूएस के बारे में है कि अच्छे से इंगेज करना चाहिए और जितने भी इश्यूज हैं उससे किसी दूसरे देश को जो है इम्पैक्ट भी नहीं करना चाहिए। हालांकि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन जब था और चाइना और यूएस के बीच में ट्रेड वॉर चलता रहता था, ठीक है। उसके साथ साथ बिडेन एडमिनिस्ट्रेशन अभी ये बोल रहे हैं कि कहीं ना कहीं चाइना को हमें कॉम्पीट करना पड़ेगा, उसमें कॉपरेशन करने की भी ज़रूरत पड़े तो हम कॉपरेट करेंगे। इवन यूएसए ने तो चाइना को इनवाइट भी किया था कि अफगानिस्तान में जो अनस्टेबिलिटी फैली है उसको स्टेबल करना है, क्लाइमेट चेंज पर बात की गई है।
बट उसी समय में दोनों जो देश हैं यूएसए और चाइना, एक जो उनके बीच में डिस्प्यूट क्या रहता है कि यार जियांजियांग रीजन में ह्यूमन राइट का वायलेशन हो रहा है, इस मुद्दे पर भी बात की जा रही है। हांगकांग है, ताइवान को पूरा डोमिनेट किया जा रहा है। साउथ चाइना सी जो रूट है उसको डोमिनेट किया जा रहा है चाइना के द्वारा। और दूसरा कॉन्टिन्यूस जो इंक्वायरी की जा रही है कि कोविड नाइन्टीन का ओरिजिन कहाँ से हुआ था, ये अभी मुद्दा बना हुआ है। हालांकि इंडिया के रिस्पेक्टिव में नहीं है तो इतना हम डिस्कस नहीं करेंगे। यूएस ओपन टेनिस से रिलेटेड है, इसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। सत्रह साल के बाद बच्चे स्कूल में लौट रहे हैं। Post COVID nineteen situation is a complex और where we left it approach will do not for any stage of school education. तो कहीं ना कहीं यहाँ पर क्या है कि ऑनलाइन मोड का इम्पैक्ट क्या पड़ा, अब धीरे धीरे इस पर आर्टिकल मैंने कहा तीन चार महीने तक आते रहेंगे। COVID nineteen kidney injury and need for vaccine shot, क्या कुछ मतलब है इसको पढ़ने का? नहीं, ठीक है, आपको ये नहीं पढ़ना। बाकी ओपेड पेज पर भी कोई आर्टिकल नहीं है जो आपके काम के हैं, राइट। दूसरा ये है some argue that women's tennis is too unpredictable, ठीक है, मतलब जो UPSC के काम का नहीं है। अब आप कहोगे फिर ये आर्टिकल दिए क्यों हैं? मैं कहूँगा मैं हमेशा की तरह ये बोलते आया हूँ कि जो the Hindu है वो सिर्फ UPSC एस्पिरेंट के लिए नहीं बनाता अपने, वो हर एक सेक्शन ऑफ सोसाइटी को फीड करे उनकी न्यूज़ उसलिए बनाता है। अभी हाल ही में सरकार ने दस क्लाइमेट चेंज के बेसिस पर जो फंडिंग है बहुत सारी एनजीओ की रोकी है, उसके पीछे बहुत बड़ा कारण हो सकता है ग्रीन पीस की। इससे पहले एनजीओ की फंडिंग रोकी थी ग्रीन पीस की। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कह रहा है कि इसको हम PRC prior reference category list में रखेंगे, जहां पर और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग वो होंगे, प्रोविजंस होंगे। RBI has instructed that any fund flow from donor agency to any NGO, कोई भी एजेंसी अगर एनजीओ को दे रही है भारत में तो सबसे पहले उसको मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर लाना पड़ेगा। पहले फंड को चेक करेंगे फिर उसके बाद क्रेडिट करेंगे। अब आप कहोगे सर एनजीओ तो इतना अच्छा काम करती है फिर भी इतना मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर क्यों है वो? ठीक है, मैं डायरेक्टली बताता हूँ। सबसे पहले इसके बेसिस पर क्वेश्चन कैसा आएगा वो बताता हूँ, फिर उसके पीछे लॉजिक बताऊंगा। F C R A foreign contribution regulation act दो हज़ार दस, इसके मुताबिक अगर कोई भी एनजीओ भारत में काम कर रही है उसको अगर फॉरेन फंडिंग चाहिए होगी तो उसको पहले एफसीआरए में अपने को रजिस्टर करना पड़ेगा। एफसीआरए एक्ट दो हज़ार दस है और ये होम मिनिस्ट्री के अंदर काम करता है, रेदर आरबीआई के अंदर काम नहीं करेगा, ये होम मिनिस्ट्री के अंदर काम करेगा। ऐसा क्यों? मैं कहूँगा बहुत बार ऐसा भी हुआ है, बहुत सारी एक एनजीओ खुली है उसको पाकिस्तान से फंडिंग आती थी, सोचो, या दूसरी कंट्री से फंडिंग आती थी, यूएसए से फंडिंग आएगी, बट एक्चुअल में वो यूएसए नहीं करेगा, कोई पाकिस्तान वाला ही करेगा उस एनजीओ को फंड, और उसके चलते हुए गोला बारूद खरीदेगा, इंसर्जेंसी टेररिज्म फैलाएगा। तो एनजीओ को अगर फॉरेन फंडिंग आ रही है तो उसको रेगुलेट करना उतना ही ज़रूरी है, ठीक है, जितना कि ये मूवी का डायलॉग होता है, इसको रोकना उतना ही ज़रूरी है जितना कि मैं उतना नहीं बोल रहा हूँ, मैं ये बोल रहा हूँ इसको रोकना उतना ही ज़रूरी है, फुल स्टॉप, बस इतना ही स्टेटमेंट है, ठीक है। ना बात करते हैं बिजनेस पेज न्यूज़ की। कोई भी अभी आप हमारे काम का है नहीं। Jet to resume local flights, don't let justice delays fail IBC, right. Insolvency and bankruptcy code IBC है क्या और ये uh, कानून कब आया था ये आपको बताना है। आईबीसी बहुत सिंपल है, कोई भी पर्सन अगर बैंक से लोन ले रहा है या किसी भी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी से लोन ले रहा है, अगर वो उसको रिपे नहीं कर पाता तो उसे कहते हैं इंसॉल्वेंसी। और उसी को अगर लीगल स्टेटस मिल गया कि वो रुपए वापस नहीं कर पाता, उसे बैंकरप्सी कहते हैं। तो कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन में ऐसा बहुत बार हुआ। तो आईबीसी यही काम करता है कि यार जो जो लोन नहीं दे पा रहा है उससे लोन वापस निकलवाना, और सपोज वो अच्छा परफॉर्म करता है तो उसको और ज़्यादा लोन भी देती है आईबीसी, ठीक है। आज वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट आई है जिसको हम डिस्कस करेंगे। Climate change could cause 200 million to migrate, World Bank की रिपोर्ट है। Climate change could push more than 200 million people to leave their homes in the next three decades. अगले आने वाले तीन दशकों में यानी कि 30 सालों में माइग्रेशन बहुत ज़्यादा हो सकता है। अर्जेंट स्टेप लेना पड़ेगा, ग्लोबल एमिशन कम करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं वर्ल्ड बैंक की ये रिपोर्ट आई। आप इसको लिख लो, नोट कर लो, ठीक है। क्लाइमेट चेंज से इतना ज़्यादा इंपैक्ट है। वर्स्ट सिनारियो तो हमें सब सहारन अफ्रीकन देशों में मिलेगा जो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल रीजन है, डेजर्टिफिकेशन वहाँ ज़्यादा है, तो इस जगह पर माइग्रेशन होता ही रहेगा और ये दूसरे देशों में जाएंगे, बहुत ज़्यादा इंपैक्ट ये करेगा। साउथ एशिया में बांग्लादेश पर्टिकुलरली क्लाइमेट चेंज से फ्लड आया, क्रॉप फेलियर हुई। Account almost half of the predicted climate migrants, 19.9 million people including an increasing number of women 2050 तक जो है माइग्रेट करेंगी, राइट। दूसरे वर्ल्ड पेज की न्यूज़ क्या है? Taliban breaking promises, United Nation official ये कह रहा है कि जो तालिबान ने बोला है वो नहीं हो रहा है। Afghanistan is in the perilous phase, there is a credible allegation of reprisal killing says Michelle Bachelet. बहुत सारे लोगों को मारा जा रहा है, ह्यूमन राइट का वायलेशन हो रहा है। अब यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी जो काउंसिल है मे बी सैंक्शन लगा सकती है एक दो महीने में। North Korea test new long cruise missile, UK may give nod to jab for twelve year old, बच्चों को भी वैक्सीनेट किया जा रहा है। अब कुछ आपके कमेंट पढ़ लेते हैं। अब जिसने एंड तक देख लिया है वीडियो को लाइक कीजिए। थैंक्स सर, बट जल्दी से आप सारे सब्जेक्ट के भी नोट्स दो, जैसे कि history, polity, geography, translate to English, translate to English, अच्छा ठीक है, अच्छा ये उसका ही फीचर है, ठीक है, ये सभी नोट्स आपको मिल जाएंगे। Thank you lot for your effort, thank you Priya. Diclofenac is a major concern for white vulture, बिल्कुल। अज्जू भाई ट्रांसलेट टू इंग्लिश, अज्जू भाई, अज्जू भाई, अज्जू भाई, अज्जू भाई, good morning, translate to English, morning morning अजो, ठीक है। आज का एंड कोड हम रखेंगे आज का एंड कोड हम रखेंगे आपका फेवरेट सॉन्ग, देखते हैं सब लिखना, ठीक है, जितने भी लोग हैं अपना लिखना। और अभी का आ, जो वो भी सुन सकते हो आप, सतिंदर सरताज का दहलीज, ठीक है, ये अभी का मैं सुन रहा हूँ, आप लोग अपने फेवरेट सॉन्ग लिखना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, सभी कमेंट करो, कोई दिक्कत नहीं है, पढ़ लिया अब गाने सुनो और क्या है, ठीक है। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही करेंगे, थैंक यू। एंड कोड है फेवरेट सॉन्ग, सभी को लिस्ट करना है, देखते हैं किसका क्या है।